आज मैं आपको एक ऐसी कहानी सुनाने जा रही हूँ जो आपको सोचने पर मजबूर कर देगी। ये कहानी है रुबीना नाम की एक लड़की की, जिस पर जिन का भूत सवार हो गया था। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
जिन।
आग से बने हुए अदृश्य जीव होते हैं। वे इंसानों से बहुत शक्तिशाली होते हैं और हजारों आत्माओं के बराबर होता है। यह कहा जाता है कि जब महिलाएं अपनी मासिक धर्म के दौरान होती है तो वे सामान्य दिनों की तुलना में अधिक नकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित करती है। यह जिन को भी आकर्षित कर सकता है और उन्हें महिलाओं पर कब्जा करने के लिए प्रेरित कर सकता है। रुबीना एक गरीब किसान परिवार की बेटी थी और उनके पास दस एकड़ जमीन है। जब वह दस साल की थी तभी से उसके मासिक धर्म के दौरान भी उसे खेतों में काम करने के लिए जाना पड़ता था। एक दिन जब रुबीना मासिक धर्म के दौरान खेत में काम कर रही थी तो उस पर एक जिन का भूत सवार हो गया। किसी को नहीं पता था कि रुबीना पर जिन का भूत सवार है। रुबीना की शादी 21 साल की उम्र में हो गई थी। शादी के बाद भी सब कुछ ठीक था। रुबीना अपने पति के साथ बहुत खुश थी। वह गर्भवती हो गई और नौ महीने तक अपने बच्चे को गर्भ में रखा। प्रसव के लिए रुबीना को अस्पताल ले जाया गया, लेकिन अस्पताल में कुछ ऐसा हुआ जिसने रुबीना और उसके परिवार की जिंदगी हमेशा के लिए बदल दी। डॉक्टर ने रुबीना को पांच एनेस्थेटिक इंजेक्शन दिए थे, लेकिन वह अभी भी होश में थी। डॉक्टर ने सामान्य प्रसव की उम्मीद में उसे बच्चे को धक्का देने के लिए कहा। जैसे ही डॉक्टर ने रुबीना के पेट को छुआ, वह जोर से चिल्लाई और डॉक्टर पर जोरदार लात मारी। अगले ही पल डॉक्टर हवा में थी और एक भयानक गड़गड़ाहट के साथ वह दीवार से टकरा गई। डॉक्टर बुरी तरह से डर गई और उसने तुरंत रुबीना के पति से कहा कि वह उसकी डिलीवरी नहीं करवाएगी और उसे कहीं और ले जाए। रुबीना के पति ने डॉक्टर से विनती की। सब कुछ ठीक रहा और रुबीना ने एक स्वस्थ बच्ची को जन्म दिया। डॉक्टर ने बच्चा रुबीना को दे दिया। रुबीना एक मिनट तक बच्चे को देखती रही और तुरंत बच्चे को दीवार पर फेंक दिया।
वह जोर जोर से चिल्लाने लगी और अजीब सी व्यवहार करने लगी, जैसे वह रुबीना नहीं बल्कि कोई और हो। डॉक्टर ने रुबीना के पति को चेतावनी दी कि यह किसी प्रकार के सामान्य व्यवहार नहीं है और उन्हें तुरंत किसी मौलवी के पास ले जाने की ज़रूरत है। रुबीना का पति किसी मौलवी को जानता था, लेकिन वह अस्पताल से 80 किलोमीटर दूर था। सारा बोझ अल्लाह पर रखकर वह अपनी बाइक पर निकल पड़ा। पंद्रह किलोमीटर की यात्रा के बाद जब एक ट्रक खतरनाक गति से आता हुआ आया तो रुबीना के पति का मौत से बहुत करीब से सामना हुआ। वह बाल बाल बच गया। रुबीना के पति मौलवी के पास पहुंचे और उन्हें रुबीना की स्थिति के बारे में बताया। मौलवी को समझने में देर नहीं लगी कि उस पर किसी जिन का कब्जा है। फिर मौलवी ने इलाज शुरू कर दिया। बड़ी मशक्कत के बाद किसी तरह रुबीना को काबू में किया गया। कुछ दिनों के इलाज के बाद रुबीना ठीक हो गई और वह अपने सामान्य व्यवहार में वापस तो आ गई, पर उस मौलवी ने बताया कि वह ज़्यादा दिन तक उसे काबू करके नहीं रख सकता, इसीलिए उसे दूसरे किसी मौलवी को दिखाए। इसी दौरान जिस दिन से बच्ची का जन्म हुआ, वह दंपत्ति के जीवन में समृद्धि सहित इतना बड़ा आशीर्वाद लेके आई जिसके बारे में उन्होंने कभी सोचा भी नहीं था, और वे बहुत खुश थे। लेकिन जीवन गुलाबों का बिस्तर नहीं है। छह महीने के बाद बच्चे की मृत्यु हो गई। एक भी चोट या अस्वस्थ व्यवहार के संकेत नहीं है। बच्चे की मौत क्यों और कैसे हुई, ये कोई नहीं जानता। तब से जब भी रुबीना के अंदर का जिन खून चाहता है, वह या तो खुद को चोट पहुंचाती है और अपना खून पीती है, या किसी और को चोट पहुंचाती है और उसका खून पीती है। ऐसा बारह साल तक चलता रहा। वे इलाज के लिए कई जगहों पर गए, लेकिन कुछ भी नहीं बदला। पर एक दिन एक मौलवी की नज़र रुबीना पर पड़ी। उसने इलाज करना शुरू कर दिया। यह इलाज नौ महीने तक चला। इससे कम समय में भी ठीक किया जा सकता था, लेकिन रुबीना ये सब सहन नहीं कर सकती थी और अगर जल्दी किया गया तो वह मर सकती थी। जिन लोगों पर जिन का कब्जा होता है, उनका इलाज करना बहुत ही मुश्किल होता है। इलाज करने वाले के पास केवल एक ही मौका होता है। यदि यह पहले प्रयास में नहीं किया गया तो यह उन दोनों को मार डालेगा। एक दिन रुबीना के अंदर का जिन बेकाबू हो गया।
मौलवी ने मुर्गे का खून देकर जिन को समझाने की कोशिश की, लेकिन जिन ने इसे स्वीकार नहीं किया। मौलवी ने उसका इलाज करना शुरू कर दिया और समझ गए कि अगर वह उसका इलाज करना जारी रखेगा तो उनमें से कोई एक मर जाएगा। मौलवी ने जिन से पूछना शुरू किया कि आप क्या चाहते हैं और आपकी उम्र क्या है। तब जिन ने बताया कि वह रुबीना को मारना चाहता है और उसका उम्र 800 साल है। फिर किसी तरह से रुबीना को काबू में किया गया और हमेशा के लिए जिन से मुक्ति मिल गई। तो दोस्तों, यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इसे एक लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम अगले वीडियो में मिलेंगे।